नमस्कार आप देखे रहें इंडिया वोईस मैं हूँ आपके साथ जो इसम बुल्टेन के शुरुआत करेंगे प्रिधान मंत्री नरेंदर मोधी ने आज गुजरात के द्वारका में भारत के सबसे लंबे केवल आधारत ब्रिज का उद्गाटन किया बता दे कि गुजरात के ओखा और पेट द्वारका द्वीब को जोडने वाले सुदर्शन सेतू का निर्माट 89 करोर रुपए की लागत से किया गया पीम मोधी ने अक्टूबर 2017 में 2.3 किलो मीटर लंबे पुल की आधार शिला रखते हुए कहा था कि ये पुराने और नए द्वारका के बीच में क अध्वितियर डिजाइन का दावा करता है जिसमें भगवत गीता के श्लोको और दोनों तरफ भगवान कृष्ण की छवियों से सजा हुआ एक पुरपात है तो सुदर्शन सेतु का उद्खाचन किया गया और 780 कडोर के लागत से जो है बना गया है 2.3 किलो मीटर लंबा यह सेतु है और साल 2017 में पीम ने इसके आधार श्रिला रखी थी तो पीम मोदी ने इसके आधार श्रिला रखी थी और इसके दोनों तरफ सुदर्शन सेतु के दोनों तरफ पुल बनाए गए है गीता कशलूक भवान कृष्ण की छवियों से यह फूट पाच जो है सजा हुआ है और वहीं दिल्ली में बीजेपी मुख्याले में आगामी लोग सभाचुनाव को लेकर बड़ी बैठक हुई जहां बैठक में चीपी नड़ा, सीम योग्यों और अमिशा मौजूद रहे उतरपदेश में बीजेपी को मजबूत करने की मसले पर यह बैठक आयोजित की गई जहां बैठक में यूपी के दोनों डिप्टे सीम भी मौजूद रहे यह बैठक दो घंडे तक चली यूपी में कमजोर सीटों पर रणे नीती को लेकर चच्चा भी की गई वहीं प्रधान मंत्री नरन मोदी ने कसानों के लिए सहकारिक श्रीत में दुनिया के सबसे बड़ी अनाज भंडारन योजना के शुरुआत की है पेम मोदी ने 11 राज़ों में प्रात्मिक कृषिर समीतियों में अराज भंडारन के लिए 11 खुदामों का उद्खाटन किया भारत मंडपम विक्सीद भारत की अमरित यात्रा में एक और बड़ी उपलब्दी का साक्षी भन रहा है सहकार से सम्रुद्धी सहकार से सम्रुद्धी का जो संकल्प देश ने लिया है उसे साकार करने की दिशा में आज हम और आगे बढ़ रहे हैं खेती और किसानी की नीव को मजबुत करने में सहकारिता की शक्ति की बहुत बड़ी भूमिका है इस सोच के साथ हमने अलग सहकारिता मंत्राले का गठन किया और अब इसी सोच के साथ आज का एकारकम हो रहा है आज हमने अपने किसानों के लिए दुनिया की सबसे बड़ी स्टोरेज स्कीम या भंडारण स्कीम शुरू की है इसके तहट देश के कोने कोने में हजारों वेर हाउसिस बनाए जाएंगे हजारों गोदाम बनाए जाएंगे आज अठारा हजार पैस के कंप्रिटराइजेशन का बड़ा काम भी पुरा हुआ केवल व्यवस्ता नहीं है सहकारिता एक भावना है सहकारिता एक स्पिरीट है सहकारिता की ये स्पिरीट कई बाव व्यवस्ताओं और संसाधनों की सिमाओं से परे आस्यरे जनक परणाम देते हैं सहकार जीवन यापन से जुड़ी एक सामान्य ववस्ता को बड़ी आउद्योगिक छमता में बदल सकता है ये देश की अर्थिववस्ता के खास कर ग्रामीन और कृषी से जुड़ी अर्थिववस्ता के काया कल्ब का एक प्रामानित तरीका है आज देश में भी देवी और कृषी में सहकार से किसान जुड़े हैं उनमें करोडों की संख्या में महिला ही है महिलाओं के इसी सामर्थ को देखते हुए सरकार ने भी सहकार से जुड़ी नितियों में उन्हें प्रात्पिक्ता दी है आप जानते हैं कि हाल में ही मल्टी स्टेट कोपरिटिव सोसाइटी एक में सुधार लाया गया है इसके तहट मल्टी स्टेट कोपरिटिव सोसाइटी के बौड़ में महिला डायरेक्टर्स होना अनिवार्य कर दिया गया है हमने देश में दस हजार एप्योज बनाने का लक्ष रखना था एक अलग सहकारिता मंत्रा ने होने के उसका नतीजा यह है कि देश में आठ हजार एप्योज का गठन और डेडी हो चुका है कारियरत हो चुके हैं कई एप्योज की सकसे स्टोरी की चर्टा आठ देश के बाहर भी हो रही है और तो प्रदेश में पूलिस परिक्षा का पेपर लीग को लेकर भारी पवाल को देखते हुए प्रदेश की योगी आदितिनाथ सरकार ने बड़ा फैसला लिया है सियम योगी ने छात्रों के शुकायक के बाद यूपी पुलिस भरती परिक्षा को रद करने का अईलान किया है छे महिने के अंदर एक बार फिर से यप परिक्षा उचित की जाएगी जल्दी पुलिस भरती बोर्ट की ओर से इसकी खोचना कर दी जाएगी सिमने परिक्षा में इधानली करने वालों के खिलाफ कड़ी का रवाई का भी भरोसा दिलाया साथि उन्होंने कहा कि युवाओं की मैनत और परिक्षा की शूचितास देखिलवार करने वालों के खिलाफ कठोरतं का रवाई की जाएगी परिक्षा की वोपनियता को भंग करने वाले स्टीएफ की रजार में हैं इस मामले में अब तक कई बड़ी इखरफतारिया भी हो चुकी है तो यूपी पुलिस आरेक्षी नागरिक पुलिस के पदों के चैन के लिए सीयम योगी ने जो ट्वीट किया है उन्होंने साफ़तार पर लिखा इसमें कि आयुजित परिक्षा 2023 को निरस्त करने और अगामी छे महीने के अंदर ही दुबारा से जो है परिक्षा आयुजित कि जाएंगे और परिक्षाओं की शूचिता जो है वो भंग करने वालों के खिलाफ का रवाई होगी इससे कोई समझहोता नहीं किया जाएगा युवाओं के मेहनत के साथ जो है खिलवार जिसने भी किया है वो किसी भी हाल में बक्षे नहीं जाएंगे और यूपी पुलिस भरती परिक्षा रद होनी पर सफा प्रमुक एकलेश व्यादव ने योग सरकार पर हमला किया है अकलेश ने कहा कि परिक्षा रद कर सरकार ने अपनी नाकामी मान ली पेपर सरकार की नाकामी के कारण लीख हुआ जब पहले ही दिन पेपर लीग का पत ही नहीं हुए और अब कैसे माल लिया इसका मतलब अधिकारी और अप्राधी मिले हुए है और सरकार भी पीछे से अपना हाथ उनके सिर्व पर रख्यों थी लेकिन तमाम सबूतों के आगे के चुनाओ में अतिहासी खार से बचने के लिए सरकार चुटने पर मजबूर हुई है कि अगर जाती होती नौखरी देने की और सरकार अगर जाती होती नौखरी देने की सरकार की अगर नियत साफ होती तो जिस समय पहला पेपर लीग हुआ था उसी समय सरकार सक्ती से कारवाई करती और उसका पड़ाम यह होता कि किसी भी परिचा का पेपर लीग नहीं होता और आज केवल पुलिस भरती के पेपर लीक के आरोप नहीं है बलकि आरो ए आरोप की जो भरती हुई उसमें भी बड़े पैमाने पे चात नौजवान धरना दे करके बैठे हैं लोग सिवायों के सामरें वो अपना परचा कैंसिल कराना चाहते हैं आप सोचिये सरकार जो दावा कर रही थी कि परिच्छा बिलकुस सुरच्छित होगी ये देखे सुरच्छा का पोल खुल गया और सरकार अपनी खुद स्विकार कर रही है कि उनकी नाकामी की वज़े से पेपर लेक हुआ है इनकी नियस साफ नहीं रही फैसला अधूरा है जिस तरह से ये सरकार हर भर्टी में इस देश की जन्ता के साथ दोका करती आ रही है उससे 6 महीने की अवधी परविश्वास नहीं किया जा सकता है जब सरकार मान जाईए की पीपर लिख हुआ है तो चिन अभी अर्थियों के पास पहले से प्रवेश पत्र है उनका अधित्तम 15 दिन और लोग सभा के अधिसूशना लागू उने से पहले दोबारा उनकी परिक्षा करा देनी चाहिए 6 महीने की अवधी किसी भी एंगल से विश्वास पे नहीं रखी जा सकती क्योंकि जिस प्रकार से ये सरकार हर भरती में हर एक्जैम में इस प्रदेश को युवाओं के साथ धोके बाजी लूट-खसोट करती आ रही है तो 6 महने की अबदी पर विश्वास नहीं किया जा सकता और इस देश की न्याय ववस्था क्या कहती है इस देश की न्याय ववस्था की जो मूल भावना में से एक है कि नियाय मिलने में देरी भी अन्याय है तो जब अब सरकार मान रही है कि पेपर लीक हुआ है तो इनी छात्रों को जो पहले से उनके पास प्रवेश पत्र है उसी प्रवेश पत्र पे अधिक्तम 15 दिन या कह लीजे लोगसभा की अधिसूचना लागू होने से पहले दुबारा इनकी परिक्षा करा दी जाए दूसरा सबसे एहम बिंदू ये है कि इनी के एक उपमुख मंतरी ये कहते हैं कि पेपर लीक नहीं हुआ और मानिये मुख मंतरी जी का नेड़ने उस व्यक्ति को अपने आप में संदिक्द कर देता है तो मैं तो मानिये मुख मंतरी जी को ये चुनोती देती हूँ कि ये आपके भी तो साख पे बट्टा है कि आपकी ही सरकार में बैठा हुआ एक अगर उपमुख मंतरी ये बात कह रहा है तो मेरा निवेदन भी है और चुनोती भी है कि आप इस पे निश्पक्ष जाच कराईए और आपको समझ में आ जाएगा आपको पता चल जाएगा कि कौन दोशी है और उसके खिलाफ भी बहुत ही गंभीर कारवाई होनी जाए और प्रधान मंतरी नरिन्र मोदी ने विक्सित भारत विक्सित 36 गड़ संकल प्यात्रा कारिक्रिम के दोरान 36 गड़ को पड़ी सोखाती पेम मोदी ने 34,427 करोड रुपे की दस विकास पर्योजनाओं का शनिवार को डिजिटल माधिम सी लोकारपन और शिलान नियास किया विक्सित 36 गड़ का निर्माण गरीब, किसान, युवा और नारी शक्ति के ससक्ति करण से होगा विक्सित 36 गड़ की निव आदोनिक इंफ्रास्टर्चर से मजबूत होगी मोधी हर घर को सुरिय घर बनाना चाहता है मोधी हर परिवार को घर में बिजली बना कर वही बिजली बेच कर कमाई का एक और साधन देना चाहता है इसी उद्देश के साथ हमने पी-एम सुर्य घर मुक्त बिजली योजना शुरू की है कॉंग्रेस ने सरकारे बार बार बनाई लेकिन भविश्य का भारत बनाना भूल गई क्योंकि उनके मन में सरकार बनाना यही काम था देश को आगे बढ़ाना यह उनके एजंडा में ही नहीं था आज भी कॉंग्रेस की राजनीती की दशा और दिशा यही है कॉंग्रेस परिवारबार ब्रश्टाचार और तुष्टी करण से आगे सोच ही नहीं पाती 37 गड़ के लाखों किसानों को दो वर्ष का बकाया बोनस दिया जा चुका है पहले की कॉंग्रेस सरकार गरीबों के घर बनाने से भी रोक रही थी रोडे अटका रही थी अब भाजपा सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम कर दिया है हर गर जल की योजना हर गर जल इस योजना को भी सरकार अब तेजी से आगे बना रही है पी एस्सी परिश्या में हुई गर बनाने की जाँच का भी आदेश दे दिया गया है मैं च्छतिश गर की बहनों को महतारी बंदन योजना के लिए भी बधाई देता हूं इस योजना से लाखो बहनों को फाइदा होगा ये सारे निर्णे दिखाते हैं कि बीजेपी जो कहती है वो करके दिखाती है इसलिए लोग कहते हैं मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी और बढ़ते हागे परेली में चक रोड की पैमार्श करने गए लेखपाल पर महिला प्रधान समेत उनके बेटों ने चानलेवा हमला कर दिया था इन मामले में अभी तक कारोपी के खिलाफ एफाई आर के बाद भी कोई गरफतारी नहीं हुए जिसको लेकर शुनिवार को लेखपालों ने कारे का बहुशकार कर विरोध जताया और वहीं लखनों में भी सपा सुप्रीमों अखलेश यादव ने चुनाओं को लेकर एक जरूरी बैठा की जिसमें सब ही बड़े नेता मौझूद रहे वहीं समाजबादी पार्टी के विधायक और लोग सभा प्रत्याशी रवी दास महरोतरा इन इंडो वाइस से खास ब बैठाक बुलाई विधायकों की और तमाम दिशा निर्देश भी दिये हमारे साथ मौझूद हैं सपा विधायक रविधास महरत्रा जी जिन से बात करते हैं कि क्या रह बैठाक में जो साट लाग पुलिस परिक्षा में भरती हुई थी सारे विधायकों की ये राय थी कि भ भाजपा सरकाप पहले पर्चे को आउट रहती है और इसमें बड़े बड़े दलाल लगते हैं पैसा कवाते हैं और उसके लावा चार सो रुपिया प्रतिचा से उन्हें फारम के प्रशे लिए अब साथ लाख लोगों से चार सो रुपए लिए गए तो धाई सो रुपिया हो गया जो गरीब नौजवान था वो उधार ले करके किराय से अलग आया यहां परिच्छा दी उसके बाद फिर यहां से घर के तो इस तरीके से एक विद्यारती का कम से कम एहरव्या खर्श होने का काम हुआ और उस परिच्छा में परचे आउट हो गए और आज सरकार ने खुछ सुईकार कर लिया कि परच्छा धानली हुई है और उन परिच्छाओं को हम लोगों के संघर्ष की कारणा से उन परिच सरकार उन चात्रों को बापस करें नहीं तो हम लोग आंदरोन करने का काम करेंगे इंडिया गडवन्दन में रिष्टे ठीक ठाक हो गए हैं टिकट बटवारी को लेकर कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी में कुछ खीजता चल लए क्या है कोई नहीं समझे पार्टी और कॉंग्रेस के बीच में उत्तफर घंडवन हो गया है और 13 सीटें समाजवादी पार्टी को 17 सीट कॉंग्रेस ने ली हैं और इस गडवन्दन के बाद इंडिया मोर्चा बहुत मजबूत हो गया है अब इंडिया मोर्चे में पूरा एक्ता है और सब लोग बिल करके सबी विधायकों ने जो है का बद्दान होंगे और तीनों परत्यासी हमारे जीतेंगे हमारा कोई वोट भी क्रॉस नहीं होगा हम लोगों को एक्स्ट्रा वोट मिल रहे हैं हम जीतेंगे एक सीट पर भाजपा हारेगी स्वामी परसाद मोर्य और पल्लवी पटेल नहरा चल मोर्या जी ने पार्टी छोड़ दिया उनको उटा दिया गया पार्टी से और पली पटेल मान गई है वहम लोगों पक्समी मद्दान करेंगी जी बिल्कुल जिस तरह से सपा विधायक रविदास महरोत्रा का दावा है कि आने वाले चुनाओं में सपा के रासभा परतियासियों की जीत भी होगी वहीं दूसरी तरफ सपा विधायक ने यहां भी खुलासा किया कि पुलिस भरती अभ्यारतियों का जो पैसा सरकार के ख बड़े वहीं दूसरी तरफ सपा सुप्रीमों अकलेस यादों ने यह भी एलान किया है कि सरकार की मनसा रहती है कि किसी भी बेरोजगार को रोजगार ना दिया जाए पुलिस भरती परिच्छा भी इसी का एक हिस्सा है जो जाच एजेंसिया लगाई गई है उसकी भी सुप्रीमों अकलेस यादों ने किया है कैमरा परसन रमा संकर यादो के साथ आसिप बेग इंडिया वाइस लग नहूं और फिलाल के लिए बस इतना ही खबरों के लिए बने रहें इंडिया वाइस के साथ